हलो दोस्तों आप सभी को हमारे डेली लाइब डैडी चैनल पर स्वागत हैं आप हमारे वीडियो को अन्तक जरूर देखिए और नय हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको पहले मिले और हमारा वीडियो आप देख पाएं तो बहुत करके कट कर लिया है और इसमें मचाला डालने के लिए हमने लिया ब्रासा प्याज एक टमाटर दो है लहशन और तीखा प्यानुसार मिट्ची तो शब्षे पहले प्याज लहशन और मिट्ची का पेस्ट बना लेंगे तो राशा हम फरण के लिए निकाल लिए हुथ और यह जो बचा इसका हम पेस्ट बना लेंगे और अब हम चलते हैं इधर शब्जी बनाने तो हमने कराही में डाल लिया है तेल और शुमें बिंडी डाल करके फ्राइ कर लेंगे तो पाच से दस मिनट हम अज पर बिंडी को फ्राइ करेंगे जिसे बिंडी के खड़ियापन जो होता है वह खत्म हो जाए सब्जी बनाने पर भिंडी का टेस्ट अच्छा है तो हम भिंडी फ्राइब हो चुका है इसको दूसरे बटन में डाल लिये और अब हम शेशे कराही में डालेंगे शेशोन देल इसके बाद इसमें हम एड करेंगे राइ तक काला वाला से शेश्रो को लोग राइ बोलते है अर फिल वाल लह होते हैं इसको शेश्रो बोलते है इसके बढ़ेंगे जो हमने प्याज म्रिठी लहशन का पेष्ट बनाया है उसको और इसको भी 10 से 20 मिनट अच्छा से प्राई करेंगे मसाला को किमियाज पर ही और इसमें एड़ कियें अधा चमच हल्दी पाउडर एक चमच है मिक्स पाउडर जो हम बताते हैं वाद अनुसार नम है कि मिक्स और लाल काश्मरी मिक्स पाउडर में धनिया पाउडर दीरा काली मिर्च पाउडर गरम मशाला पाउडर से पूछ मिक्स रहता है कि उसके वाद हमने जो फ़रण के लिए प्याज रखा था उसको उपर से टाल जाए जो शाथ में अच्छा से फ्राइब हो जाएगा जब मशाला फ्राइब होने लगता है तो कलर भी चेंज होने लगता है मशाला में लाला पनाने लगता है इसके बाद हम इसमें एड़ कर दिये टमाठर मशाला फ्राइब नहीं हुआ हो और मसाले से पानी सोख गया हो कि इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर फ्राइब करना चाहिए जब तक मशाला अच्छी से फ्राइब ना हो जाए मसाला अच्छा फ्राइब होगा सब्जी का टेस्ट भी अच्छा बनेगा तो देखने से पता चल रहा है जो मशाला फ्यार हो चुका है तो अब हम इसमें कर देंगे खड़ाई किया हुआ हिंडी और मशाला फ्यंडी को अच्छी से मिक्स कर लेंगे और पांच मिनट फिर भी हम इसको प्राइस आते में करते रहेंगे ताकि मशाला और भींडी को अच्छी से मिक्स हो जाएं इसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे आधा गिलास पानी क्योंकि बिंडी में ज्यादा ग्रेवी नहीं रखना है तो इसलिए तना ही पांडी डाली है यतना विंडी पक जाएं अच्छी सी तब हम इसको तब करके पका लेंगे दस मिनट् अच्छी रखेंगे जल्दी से पानी नहीं सुखे और बिड्ली न पके अच्छी तो देखिए हमारा शब्जी बन कर त्यार हो चुका है बहुत ही लाजवाब शब्जी बना है आप एक वार इस तरह शब्णा कर देखिएगा बहूत ही आप एक वार इस तरह शबना कर टेस्ट अच्छा बनेगा सब्जी का तो दोस्तों बाए बाए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में